तो जय महादेव अकेडमी के लर्निंग प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है। तो आइए आज के सेशन में हम फिर से डिस्कस करने वाले हैं एलेवेंथ केमिस्ट्री के एक न्यू चैप्टर अर्थात एक नए अभ्यास के बारे में, यानी कि एक नए अध्याय के बारे में शुरुआत करेंगे हम। जैसा कि काफ़ी बच्चे एलेवेंथ के कह रहे थे कि सर हाइड्रोकार्बन शुरू करिए, है ना, कार्बनिक यौगिक शुरू करिए, कार्बनिक यौगिक शुरू करिए। तो हम कार्बनिक यौगिक लेकर के आए हैं आज से। आज से नया चैप्टर आपका बहुत बेहतरीन चैप्टर, बहुत ही मज़ेदार चैप्टर शुरू होने वाला है कक्षा 11 के लिए, कार्बनिक यौगिकों के लिए, है ना। कार्बनिक यौगिक शुरू होंगे और कार्बनिक यौगिक के बारे में हम पढ़ेंगे कि क्या होता है कार्बनिक यौगिक के बारे में, उसमें कैसे तत्व होते हैं, कैसे यौगिक होते हैं, उनकी वैलेंसिया कैसे होती है, है ना, वो सारा चीज़ बताया जाएगा। तो जल्दी से जल्दी आप लोग क्या करिए भैया कि इस लिंक को इतना आगे शेयर करिए कि सबको पता चल जाए कि कार्बनिक यौगिक नया चैप्टर शुरू हुआ है। कक्षा 11 का सेकेंड पार्ट समझ जाइए, सेकेंड पार्ट ही चल रहा था आपका ऑक्सीडेशन रिडक्शन। उस ऑक्सीडेशन रिडक्शन के बाद आपका तत्वों का निष्कर्षण था, है ना। उसके बाद क्या था भैया, एस ब्लॉक, पी ब्लॉक, फिर क्या था उसमें आवर्त सारणी यानी कि शोधन था। आगे तत्वों के कार्बनिक कुछ आधुनिक ही कार्बनिक थे, है ना, उसके बारे में बताया गया था। लेकिन अगला आता है आपका कार्बनिक यौगिक के सामान्य गुणधर्म जो होते हैं, कार्बनिक यौगिक के बारे में हम पढ़ेंगे पूरी तरह से इस अध्याय में, इस लेक्चर में बताया जाएगा कि कार्बनिक यौगिक कैसे होते हैं, कैसे पहचान की जाती है और कार्बन की जो तत्व होते हैं उसकी बैलेंसी कैसे होती है, किस रूप में उसकी संरचना आती है, उसका संकरण कैसे होता है, ये सारी चीज़ें बताएंगे। तो आप जल्द से जल्द अपने दोस्तों के पास तक लिंक शेयर करिए और बताइए फटाफट कि आज कार्बनिक यौगिक शुरू हुआ है कक्षा 11 की, है ना, जो सेकंड टॉपिक में, सेकंड पेपर में हमारे क्या है, कार्बनिक यौगिक का अध्याय है, है ना, उस अध्याय के बारे में पढ़ाया जाएगा। उस अध्याय में से जो भी टॉपिक है वो आपको बताया गया बहुत बेहतरीन तरीके से। तो आइए चलिए जल्द से जल्द शुरू करते हैं भैया। बातें करने से अच्छा है ज़्यादा कि आपको हम कार्बनिक यौगिक के बारे में कुछ रूबरू कराते हैं, उससे आपसे परिचय कराते हैं, पहले उसको जान लेते हैं क्या होता है, है ना। उसके बाद चलते हैं जो चैप्टर का नाम है उसका मतलब कार्बनिक यौगिक यानी कार्बन की यौगिक, कार्बनिक यौगिक। वैसे तो कहा जाता है कि कार्बनिक यौगिक हमारा जो होता है उसमें आपका क्या है, जीव यानी कि वनस्पतियों में पाया जाता है। लेकिन वनस्पतियों में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक कहा गया अठारहवीं शताब्दी में 1860 ईस्वी में क्या है इसका शोधन किया गया। लेकिन बाद में उन्नीसवीं शताब्दी में क्या आया कि इसको शोधन ये किया गया, दो वर्गों में बांट दिया गया कार्बनिक यौगिक को दो वर्गों में, यानी कार्बनिक यौगिक जो कार्बनिक यौगिक होया है ना, एक अकार्बनिक यानी कार्बनिक, एक अकार्बनिक, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक में बांट दिया गया। तो कार्बनिक में कहा गया कि जो जीवों और वनस्पतियों में पाया जाता है वो हो गया कार्बनिक यौगिक की यौगिक, है ना, और हमारे जो यानी कि निर्जीव चीज़ों में पाए जाते हैं वो हमारे क्या हो गया, अकार्बनिक हो गए। तो वो सारी चीज़ें बताई गई थी। तो उसके बारे में शुरुआत करते हैं हम। चैप्टर यानी मेन हेडिंग डाल लीजिए कार्बनिक यौगिक, कार्बनिक कार्बनिक यौगिक, है ना, ऑर्गेनिक कंपाउंड। क्या हो भैया, ऑर्गेनिक कंपाउंड।
ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है उसके बारे में देखेंगे, हम डिस्कस करेंगे कंपाउंड्स के बारे में, उसमें देखते हैं क्या क्या होता है। तो सबसे पहले जो मेन इसका चैप्टर का मेन मुख्य जो लक्षण होता है, जो मुख्य बातें होती है, जैसे चैप्टर क्या लिखा है भैया, ऑर्गेनिक है ना, यानी कार्बनिक है। तो ऑर्गेनिक रसायन शुरू कर रहे हैं, कार्बनिक रसायन शुरू कर रहे हैं। कार्बनिक रसायन में ये हमारा किसका टॉपिक है, कार्बनिक रसायन का टॉपिक। यहाँ आगे भी लिख सकते हैं आप, है ना, कि ये हमारा किसका टॉपिक है भैया, कार्बनिक रसायन का। क्या है, किसका टॉपिक है, कार्बनिक रसायन का टॉपिक है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है ना, कार्बनिक रसायन का टॉपिक है ये हमारा। उस कार्बनिक रसायन में अब देखिए मेन नाम किसका आ रहा है, कार्बन का नाम आ रहा है। तो कार्बन के बारे में पहले जानते हैं, कार्बन के बारे में जानेंगे वो कैसा होता है, उसकी परमाणु क्रमांक कैसे होते हैं, उसका संकेत कितना होता है, कौन सा होता है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसा होता है, उसकी संयोजकता कैसी होती है, कितनी हो सकती है, कितनी नहीं हो सकती है, अगर इतनी होती है तो क्यों होती है, ये सारी चीज़ें बताएंगे हम आपको। तो आराम से आइए, आप हमारे साथ जुड़ जाइए और बेहतरीन तरीके से हम बताने वाले हैं इस टॉपिक को। इसमें नाम क्या आ रहा है भैया, कार्बन आ रहा है, है ना। क्या आ रहा है, पहले पहले कार्बन आ रहा है। तो इसमें नाम जो आ रहा है वो क्या आ रहा है आपका, कार्बन आ रहा है, कार्बन आ रहा है। इसका संकेत जो होता है वो सी होता है। इसका जो परमाणु क्रमांक होता है वो कितना होता है, परमाणु क्रमांक जो हमारा है, है ना, वो हमारा क्या होता है भैया, परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक कितना होता है, छः होता है। और इसका परमाणु भार जो होता है, यानी जिसे कहा जाता है अणुभार, है ना, अणुभार कितना होता है, अणुभार क्या होता है भैया, अणुभार कितना होता है इसका, जो आप जानते हैं। देखिए अणुभार निकालने का सबसे आसान तरीका, अगर सम संख्या है उसका दुगना कर दीजिए, वही हो जाएगा उसका अणुभार। अगर परमाणु क्रमांक हमारा विषम संख्या है उसका दुगना करके एक और जोड़ दीजिए, वो हो जाता है परमाणु भार उसका विषम संख्या वाले तत्व का। लेकिन इसमें विषम संख्या कुछ अपवाद होते हैं, जैसे नाइट्रोजन हमारा है, परमाणु क्रमांक सात होता है लेकिन इसका अणुभार पंद्रह नहीं होता है, चौदह होता है, है ना। लेकिन पोटेशियम हमारा है उन्नीस है, है ना, तो उसका परमाणु क्रमांक उन्नीस, मतलब परमाणु क्रमांक उन्नीस होता है लेकिन अणुभार क्या होता है, उनतालीस होता है। इसका मतलब ये है कि परमाणु क्रमांक अगर विषम संख्या है तो उसका दुगना करिए, दुगने में एक जोड़ दीजिए, यानी उन्नीस दुना अड़तीस और एक उनतालीस। लेकिन कुछ तत्वों में नहीं होता है ऐसा, क्योंकि हर जगह अपवाद है, है ना, हर जगह क्या है, दिक्कतें पैदा हो जाती है भैया, क्योंकि टांग लड़ाने वाले कुछ ना कुछ तो आ ही जाते हैं। तो यही हो गया हमारा परमाणु क्रमांक। और परमाणु अणुभार जो हमारा है वो कितना होता है, बारह ग्राम प्रति मोल, एक मोल में इतना ग्राम, है ना, ये होता है। तो ये सारी चीजें क्यों, ये कार्बन के बारे में, ये कार्बन का मुख्य है, है ना, कार्बन का मुख्य परिचय है। कार्बन को आप जानते हैं कहाँ कहाँ से प्राप्त होता है भैया, हमारे शरीर में भी आएगा लेकिन नहीं, क्या है जो सीधा सीधा कार्बन क्या है, एक प्रकार का आधातु है, क्या है, एक प्रकार से आधातु है।
अब इसकी बैलेंसी कैसी होती है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसा है। शुरुआत से हम एकदम बेसिक चीज़ से पकड़ के चलते हैं, है ना। धीरे धीरे देखिए आप, क्या है भैया, कार्बन का संकेत हो गया, परमाणु क्रमांक हो गया छः, अणुभार हो गया बारह, है ना। अब कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, कार्बन का का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यानी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, है ना। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में देखते हैं क्या होता भैया। इसमें क्या है आप जानते हैं, कार्बन का परमाणु क्रमांक छह, यहाँ नीचे लिखिए। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप क्या करेंगे, एसपीडीएफ के अनुसार, है ना। इसके बारे में हमने बहुत पहले बता दिया था शुरुआत में, यानी कि बहुत पीछे वीडियो में बताया गया है पूरी तरह से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे किया जाता है। दो तरीके हैं उसके, एक होता है कोष के अनुसार, एक होता है उपकोष के अनुसार। तो कोष के अनुसार जो होता है वो के एल एम एन है ना, दो आठ अट्ठारह बत्तीस के हिसाब से होता है। लेकिन हमारा जो उसमें गलतियां होती हैं उसकी सुधार जो होती है वो एस पी डी एफ से होती है, यानी उपकोष के अनुसार होता है। किसके अनुसार भैया, उपकोष के अनुसार होता है। तो उपकोष जो होता है एस पी डी एफ, उसके अंदर इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम भी हमने बता दिया था। वो जो साइकिल था ऐसे करके, है ना, इस तरह से था, याद करिए। ग्यारह वाले अगर देखे हैं जो उनके दिमाग में आता होगा या आप क्लास में पढ़े भी होंगे, चित्र बनाया गया होगा। अगर वो चीज़ याद है तो ठीक है, नहीं याद है तो मैं यहाँ से फिर एक बार उस उसको दे देता हूँ, उसका चित्र बना देता हूँ आपको, ताकि इसमें जो नए बच्चे जुड़े हैं उनको अच्छी तरह से आ जाए। देखिए आपको पूरी तरह से जानकारी लेना, कहीं भागना नहीं है। आपका बोर्ड अभी नहीं है, है ना, बोर्ड अगली बार है। ये कक्षा ग्यारह वालों के लिए अभी बोर्ड नहीं है, तो इसमें आप अच्छे से एकदम सावधान पूर्वक समझेंगे कि एस है ना, फिर एस पी, एस पी डी दिख रहा है ना यहाँ से, हाँ दिख रहा है, एस पी डी और एफ हो गया, फिर हो गया एस पी डी और एफ, एस पी और डी, यहाँ से लिखिए एस लिखिए, पी लिखिए और नीचे लिखिए एस, दिख रहा है ना यहाँ तक। चलिए नीचे एक है, यहाँ तक लिखा है, यहाँ तक दिख रहा है, ये चीज़ तो सही है। अब इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम क्या होता है, यहाँ शुरुआत होता है, इसमें आया, इसमें गया, ये मैं सर्कल बना रहा हूँ, चलिए इससे टच होगा तो ज़्यादा समझ में नहीं, तो वैसे कट जाता है तो क्या होता है, मतलब ज़्यादा लीपा पोती हो जाता है, समझ सकते हो, गोद जाता है भैया, तो उसमें साफ दिखाई नहीं देता क्लीन। तो ये जो चीज़ है अब बता रहे हैं, देखिए इसमें टच किया, इसमें आ गया, इसमें गया इलेक्ट्रॉन, है ना, फिर इसमें आ जाएगा, फिर क्या होगा, ये वापस चला जाएगा, लौटते समय इनमें टच करेगा, इनमें आएगा, इंटर करेगा, फिर इनको टच करेगा, फिर क्या होता है इलेक्ट्रॉन ऐसे पूरा रास्ते से चला जाता है वापस, इसमें भरता है, इसमें भरता है, इसमें भरता है, है ना। उसके बाद फिर क्या होता है, ये वापस चला गया, किसी को नहीं टच किया, वापस लौटते समय एफ, फिर क्या हुआ ये डी, फिर इसमें, फिर इसमें। अब देखिए इधर से किसी को नहीं टच किया, बीच में से निकल गया, थोड़ी जगह कम है लेकिन मैं बना रहा हूँ, ध्यान से देखिए, अभी तीर लगा देंगे, वो डायरेक्शन जो होगा वो पता चल जाएगा आपको। अब यहाँ से देखिए शुरुआत किया यहाँ से, इसमें फिर इधर फिर इधर, डायरेक्शन देखिए केवल ध्यान से। ये गया इधर से, ये पूरी तरह से, ये डाइवर्ट हुआ यहाँ से। ये डायरेक्शन देखिए, जो निशान हम लगा रहे हैं उस निशान को देखिए, इलेक्ट्रॉन इसी क्रम में भरे जाएँगे आपके। हम इसको आपको समझने के लिए बार बार बता रहे हैं कि आपसे गलतियाँ ना हो, आप इसको भूलें ना, अच्छे से आपको याद आ जाए, है ना। इसलिए हम सारी चीज़ें इसको बता रहे हैं, क्योंकि भूलने की आदत आप लोगों को बहुत ज़्यादा है, भूल जाते हैं आप लोग बहुत जल्दी। चलिए कोई बात नहीं, भूलिए, लेकिन याद करने की क्षमता भी उतने तेज रखिए। ये हो गया इलेक्ट्रॉन भरने का काम। इधर क्या है, कोष है नंबर एक, है ना, इधर क्या है, दो है, और इधर नंबर यहाँ तीन है, ये तीसरा कोष है, ये चौथा कोष है, ये पांचवा कोष है, ये छठवां कोष है, है ना। इस तरह से ये सातवां और नीचे आठ आवर्त सारणी में उस हिसाब से बनाया जाता है। ये हो गया इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम। ये भी हमने बता दिया था कि एस में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं भैया, एस में अधिकतम हमारे होते हैं दो इलेक्ट्रॉन, यानी एस उपकोष में। यहाँ लिख देते हैं, एक डब्बे में हम लिख देते हैं इसको समझने के लिए। एस उपकोष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन। पी उपकोष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, छह इलेक्ट्रॉन, है ना। उसके बाद क्या है, डी उपकोष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं भैया, दस इलेक्ट्रॉन। और एफ उपकोष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, चौदह इलेक्ट्रॉन अधिकतम। उसके बाद डब्बे भी हमने बना दिया था, मतलब कि ऑर्बिटल बना दिया गया था। आप उस वीडियो के पीछे जाकर के देख सकते हैं, जहां इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का हेडिंग पड़ा होगा, मेन थंबनेल पर ऊपर ही लिखा होगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, है ना। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करने के तरीके में उसमें अच्छे से विस्तार से भी बताया गया था, सारी चीज़ें, कितने ऑर्बिटल होते हैं, कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, क्यों रह सकते हैं, क्यों इतना नहीं रह सकते हैं, वो भी सारी चीज़ें डिस्कस की गई थी। तो आप कंसंट्रेट होकर के ध्यान से बस सुनिए मेरी बातों को, इसमें भी हम डिस्कस करते चलेंगे। तो ये हो गया इलेक्ट्रॉन इसमें भरने का क्रम। अब शुरुआत करते हैं एसपीडीएफ से, है ना। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है भैया, इसमें सबसे अधिकतम इलेक्ट्रॉन कितना, दो रहेगा। मेरे पास छः इलेक्ट्रॉन है पूरी तरह से, तो मैं छः को एडजस्ट करूंगा, है ना। छः को एडजस्ट करने के लिए इसमें इसकी आवश्यकता भी पूरी करनी है और जितना है उसको एडजस्ट भी करना है, यानी इलेक्ट्रॉनों का बांटना ही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहलाता है। कक्षकों में आवश्यकता के अनुसार इलेक्ट्रॉन को बांटना, है ना, इलेक्ट्रॉन को वितरित करना इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहलाता है। तो आइए देखते हैं इसमें क्या हुआ भैया। इसमें हमारा क्या है, देखिए एस में दो इलेक्ट्रॉन भरेंगे, क्यों, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा है, तो क्या होगा वन एस है ना, वन एस टू। चलिए थोड़ा प्रैक्टिस करते हैं, इससे भी लिखें यार, वन एस टू हो गया। उसके बाद क्या देखिए दूसरा नंबर आता है किसका, दूसरे का एस आता है। क्यों आएगा, क्योंकि एस वाला उपकोष पहले का फुल हो गया है, क्योंकि उसमें अधिकतम दो ही इलेक्ट्रॉन रह सकता है, उससे ज़्यादा नहीं रह सकता है। अब मेरे पास लेकिन अभी इलेक्ट्रॉन बचे हैं चार इलेक्ट्रॉन, तो मैं अगले में जाऊंगा, अगले में भरेंगे, तो कामा करिए दूसरे का, है ना, दूसरे का भी क्या होगा भैया, एस होगा, और यहाँ कितना इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, ये हो गया।
वो ये भी फुल हो गया। उसके बाद किसका नंबर आएगा? पी का आएगा, क्योंकि मेरे पास अभी इलेक्ट्रॉन बचे हैं, है ना, बचे हैं तो ये हो गया। तो इसका मतलब इसमें भी रखेंगे, लेकिन कितना बचे हैं जरा ध्यान देना। दूसरे का आएगा नंबर क्या आएगा? पी आएगा, और दूसरे के पी में कितना इलेक्ट्रॉन बचा है? दो, दो, चार और दो, केवल यहाँ क्या रखेंगे भैया? दो रखेंगे। अब ये मत सोचना कि छः रखेंगे, क्यों नहीं छः रखेंगे? क्योंकि मेरे पास केवल दो इलेक्ट्रॉन बचे हैं। छः तो ये रख सकता है ना अधिकतम, हमको आवश्यकता के अनुसार जितनी मेरे पास इलेक्ट्रॉन है उतने को ही हम भरेंगे, और इतना भरेंगे किसी कक्षक में जितनी उसकी आवश्यकता होगी उस हिसाब से। अगर मेरे पास ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है तब, है ना, और ज़्यादा नहीं है तो जितना है उसमें अगर रख सकता है तो उतना रख देंगे। ये नहीं करना है कि हम उसमें छः रख दें, है ना। मेरे पास छः नहीं बचा है तो छः क्यों रखे, तो ये बचा था। जैसा कि इसमें दो की ज़रूरत थी हमने दो ही रखा, इसमें भी दो की ज़रूरत थी इसमें दो ही रखा। अगर ज़्यादा ज़रूरत होती तो मैं पूरा भर देता, एक बैग उठा के छः रख देता, है ना। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं करना है, क्योंकि हम जानते हैं एस में अधिकतम दो ही इलेक्ट्रॉन रह सकता है, पी में अधिकतम छः रह सकता है। यहाँ अधिकतम की बात आई है, न्यूनतम अगर कहता तो अधिक से अधिक हो सकता है, लेकिन एकदम लास्ट पॉइंट बोल दिया कि अधिकतम, इससे ज़्यादा अधिक नहीं हो सकता है, है ना। तो अधिकतम क्या, इसमें भी छः आ सकते हैं, इसमें डी में क्या दस इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, इसमें एफ में चौदह इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। ये सारी चीज़ें हो गई, ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो गया आपका। अब इस इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बाद आपको क्या देखना है, इसके ऑर्बिटल में देखना है, क्योंकि यहीं से आपको संकरण पकड़ना है और यहीं से इसकी संयोजकता पकड़नी है, है ना। तो चलिए हम मान लेते हैं इसके ऑर्बिटल कितने भैया, ये दूसरा लास्ट वाला कोष उठाइए, क्योंकि संयोजकता वेरी करने के लिए उसका लास्ट कक्षक ही पार्टिसिपेट करता है, है ना, लास्ट कक्षक के ही इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करते हैं। तो ये रखेंगे टू एस टू रखा था। उसके बाद क्या है भैया, इसमें तीन ऑर्बिटल होता है, ये भी बताया गया था पी ऑर्बिटल में, पी उपकोष में, तो टू पी टू इलेक्ट्रॉन था, तो एक एक इलेक्ट्रॉन पहले आप बहु नियम के अनुसार भर दीजिए हुंड के नियम के अनुसार, है ना। ये सारी चीज़ें क्या हो गया। अब इसके पास वास्तव में अगर देखा जाए तो आप सोचोगे कि एक एक यानी दो आयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, तो दो आयुग्मित इलेक्ट्रॉन जब होते हैं तो उसकी बैलेंसी क्या करना, अगर दो लोगों से साझा करेगा तो वो फुल हो जाएगा, मतलब युग्मित करना है, ये सोच सकते हैं। तो एक मिनट के लिए आप सोचेंगे इसकी बैलेंसी जो वो केवल दो होनी चाहिए, है ना। मैं जो बात बताने जा रहा हूँ ध्यान से सुनना। यहाँ युग्मित करना है इसको, तो युग्मित करने के लिए आपको हल्का सा सोचेंगे भैया कि ये क्या है, इसकी तो दो आयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, ये दो लोगों से साझा करेगा तो युग्मित हो जाएगा। अगर ऑर्बिटल की बात की जाए तो, है ना, ऑर्बिटल के केस में देखा जाए तो युग्मित करने के लिए दो लोग की जरूरत है, तो वो हो सकता है। लेकिन आप सोचेंगे दो इसकी संयोजकता हो सकती है लेकिन दो नहीं होती है, क्यों? तो क्यों नहीं होती है, ये अष्टक नियम पे आधार पे भी सोच सकते हैं। और इस ऑर्बिटल में जो संक्रमण होता है, जो उत्तेजना आती है, जो उत्तेजित इलेक्ट्रॉन होते हैं, उस हिसाब से भी आप सोच सकते हैं कि ये क्यों नहीं दो संयोजकता वैरी करता, क्यों चार कर लेता है, है ना। तो चलिए मैं दोनों नियम से बताता हूँ। देखिए अष्टक नियम के आधार पर अगर देखेंगे इसको तो इसके बाह्य कोश में कितना इलेक्ट्रॉन है टोटल भैया? कितना है? टोटल चार इलेक्ट्रॉन है। तो चार इलेक्ट्रॉन है तो इसको संतुष्ट होने के लिए चार की ज़रूरत है, यानी आठ इलेक्ट्रॉन अर्थात अक्रिय गैस संरचना प्राप्त करने के लिए केवल इसे चार इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है तो चार संयोजकता होगा इसका उस हिसाब से। लेकिन इस हिसाब से क्या ऑर्बिटल में जो है, ऑर्बिटल में क्या आता है कि देखिए ये एक ही ऑर्बिटल में है ना, इसके बगल में एक ऑर्बिटल ऐसा है जो क्या है, पूरी तरह से खाली है, पूरी तरह से वैकेंट है, पूरी तरह से रिक्त है। तो रिक्त है तो इस ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन हमारे हैं प्रतिकर्षित दिशा में इसलिए रखे गए हैं क्योंकि ये दोनों इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को क्या करते हैं भैया, प्रतिकर्षित करते हैं। प्रतिकर्षित जब करते हैं तो इनके अंदर उत्तेजना आती है, अर्थात ये क्या है, इधर उधर प्रतिकर्षित करने का भागने की कोशिश करें। और भागने की कोशिश कब करेंगे, जब इनके बगल में कोई ऑर्बिटल ऐसा होगा कि खाली हो, और या तो इनके बगल में ये सोचे भैया कि मैं तो फुल हूँ यार, मेरे अंदर झगड़ा हो रहा है और तुम दोनों लोग अकेले अकेले हो, पूरी तरह से संतुष्ट हो, अगर मैं भी ऐसे अकेले हो जाता इनकी तरह तो मैं भी अच्छे से हो जाता, है ना। तो क्या है कि ये इलेक्ट्रॉन क्या उत्तेजित होगा, अर्थात यहाँ से कह सकते हो ये उत्तेजित अवस्था है ना। क्या बोलेंगे भैया, उत्तेजित अवस्था। ध्यान से सुनिए, जो जो मैं बताऊंगा देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। उत्तेजित अवस्था में क्या है कि ये इलेक्ट्रॉन जो है ये उत्तेजित होकर के, है ना, ये हो जाएगा, यहाँ जा कर के बैठ जाएगा, यहाँ गया बैठेगा, है ना, उत्तेजित होकर के यहाँ बैठेगा भैया। और जब बैठेगा तो एक नया संकरण अर्थात नया कक्षक का निर्माण होगा, नए कक्षक का निर्माण होगा भैया, नए कक्षक का निर्माण होगा। क्या होगा, नए कक्षक का निर्माण होगा। अब नए कक्षक का निर्माण होगा तो क्या होगा भैया, जो टू एस टू लिखा था उसमें क्या हो जाएगा, टू एस वन होगा, है ना। उसके बाद हमारे पास क्या है, हमारे पास क्या है, पी ऑर्बिटल थे बगल में, इसमें सब में सिंगल सिंगल, इनमें भी क्या आ गया, एक सिंगल आ गया, ये टू पी थ्री हो जाएगा, है ना। ये नया केस आ गया। अब ये नया ऑर्बिटल जो बना है चार आयुग्मित इलेक्ट आयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। अब चार आयुग्मित इलेक्ट्रॉनों को अगर पूर्ण करना होगा तो चार लोगों से ये साझा करेंगे, चार लोगों से साझा करेंगे, इसलिए इनकी संयोजकता चार कहलाती है। अब उस नियम से आप अष्टक नियम के आधार पर भी इसको तुलना कर सकते हैं, और ऐसे भी इनके ऑर्बिटल को फुल करने के लिए अगर कोई पेयर होगा तो सबका सब एक साथ पेयर होगा, है ना, क्योंकि अगर अकेले हुआ तो क्या होगा, झगड़ा करेगा, उत्तेजित होगा, है ना। इसलिए क्या होता है, सब एक साथ ही जब युग्मित होते हैं, कोई देख करके नहीं होता। जैसे कहते हैं ना पड़ोसी को जलन होती है, अगर कोई मान लेते हैं कोई ऊपर लेवल तक जा रहा है तो क्या होगा, उसको जलन होगी नीचे वाले को। बहुत कम ही लोग होते हैं जो क्या होते हैं ऊपर वाले को टांग नहीं खींचते हैं, कहते हैं भैया ठीक है तू ऊपर जा रहा है, अच्छी बात है ऊपर जा। लेकिन बगल में क्या बहुत ज़्यादा लोग नाइन्टी परसेंट ज़्यादातर होते हैं, अगर ऊपर कोई गांव में क्या होता है मोहल्ले में जाता है कोई ऊपर तो उसके टांग खींचने की कोशिश करते हैं, है ना, करते हैं खींचने की।
तो वही बात है कि अगर सबके सब एक साथ ऊपर जाएँगे तो कोई किसी को डिस्टर्ब नहीं करेगा, कुछ नहीं कहेगा। अगर सब एक साथ नीचे आएँगे तब भी कुछ नहीं होगा, लेकिन उसमें से कोई ऊपर गया कोई नीचे आया ना तो दिक्कत हो जाती है पैदा। तो वैसे इनमें होता है, इनमें भी क्या होता है, मतलब कि एक प्रकार से कहते हैं इनके अंदर ईर्ष्या की भावना होती है आर्बिटलों में, है ना। ये डब्बा अगर डबल हो रहा है, मतलब युग्मित इलेक्ट्रॉन इसमें हो रहे हैं, ये सोचेगा भैया मैं अकेले क्यों रहा हूँ, सब में हो एक साथ, तो सबका एक साथ होगा। इसलिए क्या है, सबको पेयर करने के लिए तो हमको चार की जरूरत है। क्यों? क्योंकि एक आर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन रह सकता है अधिकतम, तो सब में सिंगल सिंगल है तो चार लोगों को भरना है तो चार की जरूरत पड़ेगी। इसलिए इसकी बैलेंसी जो होती है भैया वो चार होती है, है ना। चार लोग आ सकते हैं, इसलिए बैलेंसी होगी इसकी चार होगी, अर्थात अतः संयोजकता इसकी क्या होगी, अतः संयोजकता, संयोजकता कितनी होगी, संयोजकता चार होगी। क्योंकि ये भी बोल सकते हैं क्योंकि चार आयुग्मित इलेक्ट्रॉन हैं, आयुग्मित, आयुग्मित इलेक्ट्रॉन हैं, ये लिख सकते हैं आप, है ना, चार आयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। इस तरह से इतना समझ में आया। अब इसको भी अगर देखते हैं अष्टक नियम के आधार पर तो भी क्या होगा, फुल हो जाएगा, ऑर्बिटल भी फुल हो रहा है, अष्टक नियम के आधार पर भी फुल हो रहा है, पूरी तरह से ये क्या हो, फुल आ रहा है। अच्छा एक साथ और इसी समय देख लीजिए लगे हाथ, है ना, कि अगर ये इस तरह से पार्टिसिपेट कर रहा है तो एक नए कक्षक का निर्माण कर रहा है, है ना, और यही नए कक्षक के निर्माण की क्रिया ही इसकी क्या कहलाती है, संकरण कहलाती है। ये भी चीज़ बताया गया है, कक्षा बारह में भी बताया गया है आपको, ग्यारह में बताया जा रहा है, है ना। यानी कि जब समान प्रकार के कक्षक एक दूसरे से मिल करके, है ना, क्या करते हैं, युग्मित होकर के या मिल करके नए समान ऊर्जा के नए कक्षक का निर्माण होता है, तो उस प्रक्रिया को, उस घटना को क्या कहते हैं, संकरण कहते हैं, है ना। संकरण में नए नए कक्षक का निर्माण होता ही है। आप बायोलॉजिकली दृष्टि से देख लिए, संकरण का मतलब क्या होता है, नई प्रजाति का निर्माण, है ना। तो क्या है, नई जीव का। तो उसी तरह से क्या ऑर्बिटलों में भी होता है, केमिस्ट्री भाषा में ऑर्बिटल का निर्माण होगा, क्योंकि नए ऑर्बिटल का, है ना, समान ऊर्जा का अलग ऑर्बिटल तैयार होता है, तो वो जैसे जैसे आया है, जिस प्रक्रिया से, जिस मेथड से आया है, उस पूरे प्रोसेस को क्या बोलते हैं भैया, संकरण बोलते हैं। तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो क्या है, देखिए ये पुराना ऑर्बिटल था, है ना, यहाँ उत्तेजित हुआ है, उत्तेजित होकर के एक नया ऑर्बिटल चार लोगों का समान ऊर्जा स्तर का, समान ऊर्जा स्तर क्यों होगा, क्योंकि सब में सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन थे, सबकी ऊर्जाएँ समान थी, है ना, सब आयुग्मित थे, इसलिए हम कह सकते हैं समान ऊर्जा स्तर के एक नए ऑर्बिटल का निर्माण होता है, चार नए कक्षक का निर्माण होता है, जिसके कारण या जिस प्रक्रिया को, पूरी घटना को क्या बोलते हैं, संकरण बोलते हैं, है ना। इतनी बातें समझ में आ गई। तो ये क्या हुआ भैया, इसकी संयोजकता कितनी होगी, चार हो गई, है ना। अब चार संयोजकता जब हो जाती है तो इसमें जो इसका परिवर्तन आता है, है ना, परिवर्तन जो आ रहा है उसको देखिए, ध्यान से देखिएगा, है ना। अब परिवर्तन जो आता है इनके अंदर भैया, वो इनके अंदर कौन सा परिवर्तन आता है? अब अगर देखा जाए इनकी संयोजकता हो गई, है ना। अब इनकी जो क्या है संरचना देखी जाए, अगर ये बनाते हैं तो इनकी संरचना ज़्यादातर कैसे होती है, तो संरचना जो ज़्यादातर होती है वो कैसे होती है, देखिए ज़रा जल्दी से ध्यान से देखिए, इतना नोट करिए पहले, उसको मिटाएं हम आगे बताते हैं फिर, है ना। इसको मिटाइए, मिटाएं जल्दी से, बताइए जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से बताओ। हो गया नोट? नोट हो जाए जल्दी से तो बताइए भैया, आगे टॉपिक स्टार्ट करें हम। अगला टॉपिक जो आपका होगा वो क्या होगा, है ना, देखिए फटाफट। अब अगला टॉपिक क्या होगा बताओ जल्दी से। इसमें हो गया, देखिए इसमें एक बात और इस हिस्सा में देख लीजिए, अगर ये एक एक इलेक्ट्रॉन भरा है, है ना, तो जिसको एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत होगी वही इससे साझा करेगा। ध्यान दीजिएगा, ये बात नहीं है कि चार इलेक्ट्रॉन की इसकी जरूरत है तो चार इलेक्ट्रॉन एक साथ साझा कर ले, है ना, कोई चार की जरूरत हो चार एक साथ कर ले। आपने कभी नहीं देखा होगा भैया कि कार्बन कार्बन क्या होता है, चार बांड बनाएगा, ये कभी नहीं देखा होगा, है ना। ये प्रक्रिया नहीं होगी। इसका रीजन ये है कि इसमें क्यों नहीं होता है, क्योंकि इसके जो ऑर्बिटल है ना वो एस कक्षक और पी कक्षक का है। एस कक्षक और पी कक्षक के आकार अलग-अलग होते हैं, है ना, इनकी ऊर्जाएं अलग-अलग होती है, इनमें स्प्लिटिंग होता है, इसमें स्प्लिटिंग नहीं होता है, है ना, मतलब इसमें विखंडन होता है जो आप पढ़े होंगे ऐसे करके, है ना। इसमें तरंग फलन अर्थात क्या भैया, श्रोडिंगर वेव तरंग के हिसाब से क्या था, इसका अलग-अलग क्या है, ऊर्जा स्तर का ऑर्बिटल आता है, जो आपको बारह में पढ़ाया जाएगा, सी एफ एस टी, है ना, जो भी है सी एफ एस ई होता है, है ना, क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी, है ना, वो पढ़ाया जाएगा। तो इसका मतलब है कि चार तो नहीं करेगा, तब जिसको सिंगल सिंगल की जरूरत होगी, यानी कि वो हमारा क्या करता है, इन ऑर्बिटलों से साझा करता है। तो पहला इसका जो तत्व होता है, पहला जो यौगिक होता है कार्बन का, वो आपका मीथेन है, है ना, वो मार्स गैस के नाम से जाना जाता है। तो क्या है भैया, ये मीथेन में क्या सी एच फोर होते हैं, चार हाइड्रोजन आते हैं। तो यहाँ से देखिए हाइड्रोजन एक एक इलेक्ट्रॉन अपना क्या करेंगे, दे देंगे, और जब एक एक इलेक्ट्रॉन दे देंगे तो नया ऊर्जा स्तर बनेगा। और जिस प्रकार से वहाँ दिख रहा है उधर, जिस प्रकार से आप कह सकते हैं कि सी एच फोर बन जाएगा, है ना। अब सी एच फोर बन जाता है तो इस हिसाब से वो एक नया यौगिक आया। कैसे आया? वो जब सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉनों का क्या किया, साझा किया, इस प्रकार से हम जान सकते हैं कि उसकी वैलेंसी कितनी होती है, चार होती है। दो क्यों नहीं होती है? क्योंकि भैया ये दो नहीं, अर्थात अष्टक नियम के आधार पर भी नहीं होगा, है ना। और उसके बाद क्या है, ये उत्तेजना होती है ऑर्बिटलों को संतुष्ट करने के लिए भी नहीं होता है। और वैसे भी आप ये सोच सकते हैं कि ये क्या एक वैज्ञानिक ने बताया था भैया कि सबसे पहले अगर हमें ऑर्बिटलों को फुल करना है तो सब में एक एक इलेक्ट्रॉन होना जरूरी है, उसके बाद जब सबका आयुग्मित हो जाए तब रिपीटिंग हम शुरू करते हैं। तो आप वैसे भी अगर यहाँ करना चाहेंगे तो ये तो रिपीट हो गया पहले, ये तो खाली बचा है, है ना। तो इस केस में क्या होगा, ये भी गलत हो जाएगा।
इसीलिए इसकी संयोजकता दो नहीं होती है, चार होती है, जो कि दोनों नियम पर क्या करता है, फॉलो करता है। कितनी बातें समझ में आई? तो चलिए अब इसमें हम दिखाते हैं सिग्मा बंध, है ना, और पाई बंध कैसे होते हैं और कैसे निर्माण करते हैं, कितने होते हैं, उस हिसाब से क्वेश्चन भी कराएंगे आपको हम। तो ये नोट हो गया, इसको मिटाएं। चलिए आगे चलिए भैया, फटाफट स्क्रीनशॉट लेते रहिए भैया और एक नई संरचना बनाते हैं हम। अभी हम बताते हैं इसमें सब कुछ, इसका आकार भी कैसा होगा, इनके बीच में कोण कितना आएगा, है ना, इनकी बंध लंबाई कितनी होगी। इस पे क्वेश्चन कंपटीशन में पूछते हैं, कोण पे और बंध लंबाई पे। आपका सीधा सीधा आता है, वैसे बहुत बच्चे गलती इसमें कर देते हैं, बंध लंबाई छोटी होगी कि बड़ी होगी, आर्डर पूछता है, है ना। तो बहुत ही आसान है इसमें, बहुत ही आसान है, आपको गलती नहीं करनी है। ध्यान से सुनेंगे तो गलती कभी नहीं होगी ज़िंदगी में, लेकिन जब ध्यान से सुनेंगे तब होगा भैया, ऐसे नहीं होगा। चलिए अगला क्या है भैया, कार्बन में, है ना, कार्बनिक यौगिक में कह सकते हो क्या, सिग्मा बंध और पाई बंध का बनना, है ना। सिग्मा बंध और पाई बंध, कार्बनिक यौगिकों में सिग्मा बंध और पाई बंध का बनना, या ऐसे कह सकते हो कैसे बनता है, ये भी देख लेते हैं। पॉइंट है कार्बनिक यौगिकों में, कार्बनिक यौगिकों में, यौगिकों में सिग्मा, है ना, तथा पाई आबंधक, है ना, ऐसे लिख सकते हो, आबंधक या आबंध, पाई आबंध लिखो, आबंधक मत लिखो, ये होता है। अब इसके हिसाब से देखते हैं क्या क्या होगा, है ना, पाई आबंध। अब इसमें क्या है भैया, जल्दी से आइए आप लोग, कि कार्बनिक यौगिकों में जो सिग्मा और पाई आबंध होता है, ये तो पाई बंध और सिग्मा बंध जो बनता है उसके बारे में बताया गया होगा, अगर नहीं बताया गया तो मैं सुनिए फिर से ध्यान से, है ना, वैसे तो बताया गया है, लेकिन अब बारह में ज़्यादातर होता है डिस्कस इसके बारे में, तो मैं यहाँ थोड़ा सा हिंट देता हूँ कि सिग्मा बंध कब बनता है। ये देखिए सिग्मा बंध जो है, सिग्मा बंध, जैसे कि ये संकेत है बाबू, है ना, ये संकेत है भैया, सिग्मा बंध का संकेत है कि सिग्मा बंध जो हमारा है वो कैसे होता है। इसको देखिए सिग्मा बंध, सिग्मा बंध जो है उसको कैसे हम रिप्रेजेंट करेंगे और क्या है भैया, कैसे वो बनता है। तो देखिए जब कक्षकों का, है ना, कक्षकों का यानी कि जो कक्षक के आकार होते हैं एस पी डी एफ के, उसके बारे में भी यहाँ लगे हाथ बता देते हैं। वो जब कक्षकों का हेड हेड ओवरलैपिंग होता है, मतलब कि सिर सिर जब अतिव्यापन होता है, अतिव्यापन का मतलब संकरण होता है, ऐसे समझ जाओ कि सिर सिर के हिसाब से जब जुड़ते हैं तो उनका जो बंध बनता है, उस समय जो बंध बनता है उसी को सिग्मा बंध कहते हैं। अब उसी को सिग्मा बंध कहते हैं जब, उसके बाद क्या आता है, पाई बंध के हिसाब से। पाई बंध जो है साइड साइड जब ओवरलैपिंग होता है, है ना, वो होता है हमारा क्या, पाई बंध वहां बनता है। अब वो बताते हैं, मैं आकार पहले देख लो, बनने से पहले आकार भी देख लो यार, क्योंकि आप लोग ग्यारह में हैं, पूरी तरह से आपको जानना है, है ना। क्या है, कक्षकों का आकार। चलिए यहाँ से इसी में कक्षकों का आकार ध्यान से सुनिए। देखिए आकार मैं यहाँ बना रहा हूं एस कक्षक का, क्या है भैया, एस कक्षक का, है ना। एस कक्षक का क्या होता है, गोलाकार होता है। क्या होता है, गोलाकार। तो आप बना दीजिए इसे गोलाकार, कुछ करना नहीं है, है ना। क्या है भैया, गोलाकार होता है। वैसे तो दिख रहा है एक वृत्त, एक सर्कल दिख रहा है, लेकिन ये होता है गोलाकार, है ना। इसकी इधर से भी बना सकते हैं आप, चारों तरफ से दिखा दीजिए तो गोलाकार हो गया। पी कक्षक का आकार, पी कक्षक का आकार ये होता है आपका भैया, ये होता है आपका डंबलाकार, है ना। क्या होता है, डंबलाकार होता है। अब डंबलाकार होता है तो देखिए इसमें तीन ऑर्बिटल होते हैं, तो तीन ऑर्बिटल होने की वजह से इनके तीनों ऑर्बिटल का आकार डंबलाकार होगा, लेकिन वो एक्स वाई जेड एक्सिस से पर होगा, है ना। तो आइए ये क्या होता है, डंबलाकार। कैसा होगा डंबलाकार, तो डंबलाकार में आपके पास देखिए ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और एक क्या है भैया बीच में जेड एक्सिस, है ना। ऐसे बना दीजिए आप। इधर क्या है, एक्स डैश है, इधर वाई डैश है। चलिए विस्तार से देखिए आप, कोई जल्दबाजी नहीं, क्योंकि आप भैया अभी ग्यारह में हैं, है ना। वाई डैश, ये चीज़, ये चीज़ बताई गई होगी और बताया जाएगा, मैं बता रहा हूँ, सुनिए ध्यान से, है ना। तो देखिए इसमें आइए, ये अगर यक्स एक्सिस पे बनाते हैं तो यक्स एक्सिस वाले पे ऐसे होगा, एक प्लस में एक माइनस में, है ना। क्या भैया, एक प्लस में हो गया और एक माइनस में, ये हो गया, ये आकार हो गया। वैसे तो ये खाली रहता है, लेकिन मैं अच्छा दिखने के लिए क्या इसको कर देता हूँ, जाकि आपको खूब अच्छे से दिखे। ये माइनस पोर्शन, ये प्लस पोर्शन। आपको पता है निर्देशांक ज्यामिति पढ़े होंगे, है ना, कक्षा दस में ही पढ़े होंगे आप लोग, मैथ पढ़े होंगे थोड़ा बहुत। तो एक्स एक्सिस दाहिनी तरफ जो होता है एक्सिस मूल बिंदु ये है, सेंटर जहाँ कटान बिंदु होता है उस मूल बिंदु से दाहिनी तरफ जो होगा वो पॉजिटिव, और मूल बिंदु से जो लेफ्ट साइड में होगा, है ना, वो क्या होगा, निगेटिव, और मूल बिंदु से जो ऊपर होगा वो पॉजिटिव, मूल बिंदु से जो नीचे होगा वो निगेटिव। और इसमें भी भैया जो फ्रंट में है वो पॉजिटिव, जो बैक में है वो क्या है, निगेटिव, यानी एक्स ये वाई एक्सिस वाला। अब आइए अगला जो होता है, देखिए अगर मान लेते हैं हम एक्स एक्सिस पे वाई एक्सिस पे बना रहे हैं, है ना, वाई एक्सिस पे क्या करेंगे, ऐसे करके कुछ करना नहीं है आपको, बस ऐसे बना दीजिए। डम्बलाकार होता है तो डमरू के आकार का दिखा दीजिए, और कुछ नहीं करना है बाबू, कुछ नहीं करना है आपको। वाई एक्सिस जेड एक्सिस, है ना। देखिए ये भी क्या करिए आप डार्क कर दीजिए ताकि आपको देख जाए, स्क्रीन पर दिखने के लिए मैं ऐसा कर रहा हूँ, ध्यान से देखिए बस। ये हो गया निगेटिव, ये हो गया पॉजिटिव सिरा, है ना। ये निगेटिव नीचे लिखा है, स्क्रीन पे दिख रहा है, क्वालिटी बढ़ा लीजिए। ये क्या है, पॉजिटिव सिरा है। अब क्या आता है भैया, जेड एक्सिस, जेड एक्सिस पे उठा के बना दो, ये तो आपको पता चल गया होगा, है ना, कि कौन कहाँ बनेगा।
ये देखिए इधर से यहाँ से भैया Y dash sorry X dash, इधर एक्स है ना, और यहाँ क्या होगा वाई जेड हो गया, और यहाँ क्या होगा वाई हो गया, और यहाँ हो गया वाई डैश, यहाँ हो गया जेड डैश, है ना। ये आप क्या करते हैं, ब्लैक कर देते हैं हम, ताकि आपको स्क्रीन पर अच्छे से दिखे, खूब अच्छे से। तो ये आकार भी हम बना रहे हैं, ध्यान से सुनिए, केवल प्लस और माइनस भूल गए हैं तो मैं याद दिला रहा हूँ, है ना। तो क्या हुआ कि पी कक्षक का आकार क्या होता है, डंबलाकार होता है भैया, और वो है ना तीनों एक्सिस पर होता है, एक होता है पी एक्स, एक होता है पी वाई, एक होता है पी जेड। क्योंकि हम जानते हैं कि जो ऑर्बिटल हमारे होते हैं पी एक्सिस के, वो उसमें तीन ऑर्बिटल होते हैं, एक होता है पी एक्स और एक होता है पी वाई और एक होता है पी जेड, है ना। ये आपका होता है इस हिसाब से। तो ये आपके क्या है, पी एक्सिस है, मतलब पी का ऑर्बिटल है और पी ऑर्बिटल के क्या है, पूरे आकार है। अब ये एक्स एक्सिस पे बना है तो इसको क्या संकेत देंगे, ये पी एक्स का आकार है। क्या भैया, ये पी एक्स ऑर्बिटल का है। इसी ये वाई पे बना है तो इसको पी वाई वाला है, यानी कि पी वाला ऑर्बिटल है, है ना, पी वाई वाला। और ये जेड पे बना है तो इसे पी जेड ऑर्बिटल वाला आकार बोलेंगे। ये हो गया, आपके बुक में ऐसे संकेत भी दिया रहता है, बताया गया होगा, मैं फिर से बता रहा हूँ, वो आपको याद आ जाए अच्छे से। इतनी बातें समझ में आ गई। ऐसे आपका होता है भैया डी का आकार, डी कक्षक का आकार है ना। डी कक्षक का आकार जो होता है वो क्या होता है, द्विडंबलाकार होता है। क्या होता है भैया, द्विडंबलाकार होता है। अब द्विडंबलाकार होता है तो उसमें दो नीचे दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, द्विडंबलाकार का आकार बनाओ, देखो खट से, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ भी बना दें, एक तो यहाँ भी बना दें। इसके पास कितने ऑर्बिटल होते हैं, पांच ऑर्बिटल होते हैं, है ना, पांच ऑर्बिटल होते हैं। तो पांचों का बनाना, ये एक्स हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया, ये जेड एक्सिस हो गया, है ना। उसके बाद क्या, ये एक्स डैश हो गया, ये वाई डैश हो गया, सॉरी ये जेड जेड डैश और ये वाई डैश हो गया। अब इसमें अगर मैं पी एक्स वाई बनाता हूँ तो देखिए पी एक्स का आता तो एक्स एक्सिस पे, अगर वाई का आता तो पी वाई, और अगर पी एक्स वाई दोनों साथ में कहते हैं, यानी जैसे ऐसे लिखा है पी एक्स वाई, तो समझ जाइए कि दोनों साथ साथ बनेंगे, यानी कि क्या बनेगा आपका एक्स एक्सिस पे भी बना, है ना, और क्या भैया आपका वाई एक्सिस पे भी बना, तभी तो द्विडंबलाकार होगा। देखिए द्विडंबलाकार तब होगा ना, तो द्विडंबलाकार क्या हुआ भैया, बन गया ये, यानी दोनों एक्सिस पे हम बनाएंगे तो द्विडंबलाकार आकार दिखेगा। और इसी को हम बोलते हैं कि क्या है ये, क्या है भैया बताओ जल्दी से फटाक से। ये हमारा क्या है, द्विडंबलाकार आकार हो गया और डी आकार का, यानी डी कक्षक की आकृति हो गई। इस प्रकार से क्या हुआ, ये बन गया। अब देखिए अगला क्या था, पी एक्स वाई के बाद क्या आएगा, पी वाई जेड आएगा। तो वाई और जेड पे बनाना है, है ना, वाई और जेड पे बनाना है, तो एक ठू जेड पे बना दीजिए और एक ठू कहाँ बना दीजिए, वाई पे बना दीजिए, है ना। इनको क्या करिए, डार्क कर दीजिए ताकि आपको स्क्रीन पर अच्छे से दिख जाए। इस प्रकार से ये हो गया, क्या भैया बन गया।
बन गया, ये हो गया क्या, पी वाई जेड, है ना। अगला क्या आता है, पी जेड एक्स, है ना, क्या आ जाएगा, पी जेड एक्स आ जाएगा। तो अब की बार क्या है, एक ठो जेड पे बनेगा, एक ठो एक्स पे बनेगा, है ना। तो बना दो खट्टे से, क्या दिक्कत है, एक ठो एक्स पे बना दिए और एक ठो कहाँ बना दिए, जेड एक्सिस पे बना दिए, जो कि ये जेड एक्सिस, ये जेड एक्सिस, ये एक्स एक्सिस, है ना, और यहाँ क्या है, ये वाई एक्सिस। डार्क कर दीजिए ताकि आपको दिखने आए, है ना, खूब अच्छे से दिखे, समझना जरूरी है। क्या कहा भैया, डंबल आकार होता है। अभी इसी आकार को हम अतिव्यापन करा के भी बताए हैं आप लोगों को, और फिर से थोड़ा सा हिंट देंगे, यहाँ अतिव्यापन नहीं कराना है, बताया गया था ये सारी चीज़ें। तो आपको समझने के लिए केवल आकार दिखाना है, आकार अगर दिखा देंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद क्या, ये तीनों हो गया। अगला क्या आता है भैया, D X square minus Y square, X square है माइनस वाई स्क्वायर है, जेड वाला है ये नहीं है, है ना। तो क्या है, उसको क्या करेंगे देखते हैं, वो हमारा आएगा अगला ऑर्बिटल जो होगा संकेत वाला, वो आपका हो जाएगा बीच में, यानी कि दोनों एक्सिस के बीच में आता है, है ना, दोनों एक्सिस के बीच में, यहाँ से यहाँ से, है ना, दोनों एक्सिस के बीच में आता है भैया। क्या आता है, दोनों एक्सिस के बीच में आता है, एक्स एक्सिस और ये ऊपर वाला क्या है, वाई एक्सिस, हाँ जेड एक्सिस पे थोड़ा सा शो कर रहा है, है ना, लेकिन एक बीच में आता है इधर भी, तो इतना हो गया। अब इस हिसाब से जो ये आकार आ रहा है, ये हमारा आकार जो होता है वो क्या होता है, D X square minus Y square, है ना, और डी जेड स्क्वायर जो होता है वो अलग होता है। देखिए क्या होता है, ए यहाँ बनाते हैं आकार हम, दिख रहा है ना, अब यहाँ, हाँ दिख रहा है। अब यहाँ मानेंगे हम कि ये जेड एक्सिस ऊपर वाला है, है ना, और ये एक्स एक्सिस है, और बीच में क्या भैया, वाई एक्सिस है। ध्यान से देखिए जरा एक मिनट के लिए, ये एक बीच में सर्कल बनाएगा, है ना, और इस सर्कल में से एक यहाँ और नीचे से क्या निकलता है, एक यहाँ, यानी कि ये कुछ इस तरह से आकार दिखेगा। अर्थात बीच में सर्कल दिख रहा है और उसके ऊपर यानी कि ऊपर की तरफ सर्कल डमरू बना है, नीचे की तरफ डमरू बना है, है ना। इस तरह से क्या होता है, इसका आकार होता है, और इसे बोला जाता है कौन सा कक्षक है, डी जेड स्क्वायर है, है ना। आगे अब यफ का आकार क्यों नहीं बनाया, क्योंकि यफ हमारा होता है कॉम्प्लिकेटेड संरचना, मतलब कठिन संरचना होती है, इसलिए उसको बनाया ही नहीं जाता है। तो आइए जल्दी से देखते हैं इसके बारे में फटाक से। अब उसके बाद सिग्मा बंध कैसे बनता है, हमने क्या, जब हेड हेड ओवरलैपिंग होगा तो सिग्मा बंध बनेगा, और जब साइड साइड ओवरलैपिंग होगा तो क्या होगा भैया, वो पाई बंध बनेगा। अब सिग्मा बंध कहाँ होता है, पाई बंध कहाँ होता है, ये बताते हैं। तो जब डबल बॉन्ड रहेगा, ट्रिपल बॉन्ड रहेगा, उसमें होता है। अगर सभी परमाणु हमारी जो कार्बन है वो सबकी संयोजकता उसकी क्या है, सिंगल सिंगल है, चारों, है ना, सिंगल सिंगल अगर है, एकल एकल बंध है तो उसमें सिग्मा बंध होगा। अगर दुई बंध है तो एक सिग्मा होगा, एक पाई होगा। अगर तीन बंध है तो एक सिग्मा दो पाई होते हैं, है ना। इस तरह से मैं यहाँ लिख रहा हूँ, क्या है कि सिग्मा बंध जो बनता है जब साइड साइड अतिव्यापन होता है, है ना, क्या है, सिग्मा बंध में क्या होता है, यही लिख देते हैं हम, सिरों का अतिव्यापन होता है। सिरों का ये चीज़ हम बताए हैं, आप दिमाग में लाइए वो जगह वो समय, है ना। सिग्मा बंध दिख नहीं रहा है, सिग्मा, अच्छा चलिए इसी में बता रहे हैं, यही चीज़ है। सिग्मा बंध जो हमारा सिरों का अतिव्यापन होता है। क्या होता है भैया? अतिव्यापन होता है, ये चीज हो गया, सिरों का अतिव्यापन होता है। अगला पाई बंध में क्या होता है? पाई बंध में क्या होता है, है ना, पार्श्वीय अतिव्यापन होता है, यानी कक्षकों का क्या होता है, पार्श्वीय अतिव्यापन, पार्श्वीय अतिव्यापन मतलब संकरण अतिव्यापन होता है, है ना, ये हो गया। अब ये चीज आती है कि भैया जब डबल बॉन्ड दुई बंद तीन बंद हो, है ना, तो जब दुई बंद हो, देखिए कार्बन कार्बन के बीच में अगर सिंगल बंद है, है ना, तो क्या होगा, सिग्मा होगा। क्या होगा, सब सिग्मा होगा। क्या होगा भैया, सभी सिग्मा आबंध हो गए, है ना। यानी यहाँ हम लिख देते हैं एकल बंध में, एकल बंध है ना, सिग्मा बंध होता है। क्या होता है, सिग्मा बंध है। एकल बंध, जितने भी एकल बंध है, अगर दुई बंध आ गया कार्बन कार्बन के बीच में तो एक सिग्मा होगा एक पाई होगा, है ना। यानी क्या होगा, एक सिग्मा और, और एक पाई होगा। ध्यान से सुनती है इस बात को सुनिए, अभी इस पर एक क्वेश्चन कराएंगे हम। एक सिग्मा एक पाई होगा। अगर त्रिबंध आ गया कार्बन कार्बन के बीच में तो क्या होता है भैया, नीचे भी सिग, नीचे भी पाई ऊपर भी पाई, बीच वाला क्या होता है, सिग्मा होता है, है ना। तो यहां से लिखेंगे एक सिग्मा और, है ना, और क्या होता है, दो पाई होता है। ये चीज समझ में आना चाहिए। यानी जब भी कहीं इस तरह से बॉन्ड बनेगा तो सिग्मा और क्या है, पाई बंधों की संख्या पूछता है आपका क्वेश्चन में, आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में, कंपटीशन में भी पूछ लिए जाते हैं इस तरह से कि सिग्मा बंधों की संख्या कितनी होगी इनमें, है ना। जैसे एक बार आया था कार्बाइड के बारे में, सी टू के बारे में आया था, तो सिग्मा आबंधों की संख्या पूछता है और पाई आबंधों की संख्या पूछता है उसमें, है ना। तो उसको जानना जरूरी है कि कहाँ होता है। जब अकेले अकेले सिंगल बंध रहेगा तो पूरा का पूरा क्या होगा भैया, वो होगा हमारा सिग्मा आबंध। और अगर हमारे पास सिग्मा आबंध के मतलब कि पाई दो बंध के, एक बंध के अलावा दो ही बंध है, है ना, तो जहाँ दो बंध बनेगा दो परमाणु के बीच में, वहाँ एक सिग्मा होगा और एक पाई होगा। अगर त्रिबंध बनेगा तो वहाँ क्या होगा, ऊपर और नीचे भी क्या होता है, पाई होता है, और बीच वाला जो होता है सेंटर सेंटर वो क्या होता है, सिग्मा बंध होता है। इसका मतलब तीन बंधों में क्या आएगा, दो बंध हमारा पाई आएगा और एक बंध क्या आएगा, सिग्मा बंध आएगा। तो इसको नोट करिए फटाक से, फटाक से नोट करिए इसको जल्दी से जल्दी, है ना, ताकि हम आगे बताएं। जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, फटाक से नोट करिए, है ना। हो गया नोट, हो गया बाबू, नोट हो गया। क्वेश्चन बताएं, एक क्वेश्चन, टेट्रासाइनोएथिलीन में सिग्मा तथा पाई बंधों की संख्या क्या होगी, एक क्वेश्चन करते हैं इसी में, है ना। नोट हो गया, ये मिटाएं, चलिए बहुत सही। इस बात को नोट करिए ध्यान से, इस बात को मैं इधर मिटा रहा हूं अभी, देखिए दिख रहा है आपको, उस बात को नोट करिए पहले जल्दी से।
चलिए नोट हो गया, जल्दी जल्दी नोट करते रहिए भैया, नोट करते रहिए आप लोग फटाक से। मैं दोबारा इसको बता दिया हूँ अच्छे से, अब भूलना नहीं चाहिए आपको आकार के बारे में, है ना। और सिग्मा बंधों की संख्या कैसे बनती है, सिग्मा बंध कैसे पाई बंध, यहाँ हिंट के तौर पे भी लिख दिया, कितने होते हैं ये भी बता दिया गया। यहाँ मैं एक, एक, एक क्वेश्चन कराता हूँ कि टेट्रासाइनोएथिलीन में, है ना, कितने सिग्मा बंध होंगे, कितने पाई बंध होंगे, ये चीज़ अगर पूछा जाए तो क्या होगा बताओ जल्दी से। एक क्वेश्चन हो रहा है, यही क्वेश्चन लिखते हैं भैया, टेट्रा साइनो एथिलीन, टेट्रासाइनोएथिलीन है ना, में सिग्मा और पाई बंधों की संख्या, पाई बंधों की संख्या क्या होगी, क्या होगी भैया, क्या होगी, कितनी होगी, क्या होगी नहीं, कितनी होगी, है ना, पाई बंधों की संख्या कितनी होगी, कितनी होगी, ये हो गया। ये क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है। टेट्रासाइनोएथिलीन का सूत्र जो है हमारा वो क्या होता है मैं बता दूं आपको फटाक से, जल्दी से बता दें, है ना, कुछ करना नहीं है। क्या रहेगा भैया, सी टू रहेगा, है ना। और टेट्रासाइनो चार बार, देखिए टेट्रा का मतलब होता है चार, साइनो का मतलब साइनाइड, है ना, ये चार बार हो गया यानी कि सी एन चार बार। और देखिए सी टू एथिलीन आया है दो कार्बन, सी टू क्या होगा भैया अब बताओ, है ना, C two C H four, है ना, मतलब sorry C to C N का होल फोर, सी एन का होल फोर, ये एथिलीन बंद होगा और टेट्रासाइनो भी रहेगा। इस प्रकार से हमें बनाना है। अब बताओ कैसे बनेगा, है ना। अब जरा देखिए ये टेट्रा एथिलीन साइनो एथिलीन है, टेट्रा माने चार, साइनो मतलब सी एन हो गया साइनाइड, एथिलीन का मतलब क्या हो गया दुई कार्बन। यहाँ से ये ध्यान देना, साइनो कर दिया तो इसका मतलब इसको सी एन गिनेंगे हम, इसकी बात नहीं कि नाइट्राइल बोला होगा, टेट्रा नाइट्राइल बोला होगा तो इस कार्बन को हम इसके साथ गिन लेते, लेकिन नहीं, ये साइनो बोला है, है ना। तो पहले एथिलीन की संरचना आप बनाइए। अब जब तक आप संरचना यानी सूत्र नहीं लिखेंगे तब तक क्या है आप नहीं लिख सकते हैं, मतलब आगे काम नहीं कर सकते हैं। और अगर सूत्र हो गया तो संरचना बनाना पड़ेगा, और संरचना अगर बन गया तब जाकर के आप पूरा काम कर सकते हैं। तो संरचना बनाने के लिए आपको ध्यान से देखिए, क्या है, एथिलीन आया है ना, एथिलीन में ईन आया है तो सी डबल बॉन्ड सी, ये जरूरी है, है ना। अब इसके पास दो वैलेंसी कम है, इसके पास भी दो बॉन्ड कम है, तो चार लोग हैं तो दो लोग को इधर लगा दो, दो लोग को इधर लगा दो भैया, है ना। चलिए कोई दिक्कत नहीं, लगा दिए।
क्या है? सी एन है, है ना। तो सी एन, सी एन के बीच में कितने बंध बनते हैं ये भी पूरा आपको दिखाना होगा। कैसी संरचना होती है। साइनाइड क्या है? कार्बन चार बंध बनाता है, नाइट्रोजन तीन बंध बनाता है। ये संयोजकता भी बता दिए हम आपको, निकालना कैसे निकलता है। तो सारा चीज यानी दिमाग में रखते हुए आपको पूरी तरह से संरचना बनाना होगा। जब पूरी तरह से संरचना बना लेंगे आप, तब जाकर के आपको क्वेश्चन यहाँ का होगा एकदम आसान हो जाएगा, एकदम हलवा हो जाएगा, है ना। चलिए हमने क्या किया भैया, टेट्रासाइनोएथिलीन की संरचना बना दी। क्या है? संरचना बना दी भैया, संरचना, है ना। टेट्रासाइनोएथिलीन की संरचना बन गई। अब जब संरचना बन गई है तो आइए जल्दी से देखते हैं क्या होता है, है ना। संरचना बनने के बाद हम क्या करेंगे, उसको इसके बारे में आपको सुनना होगा, ध्यान से देखिए। अब हमने क्या किया, संरचना जब बना दिया तो आपको क्या करना है, केवल काउंट करना है, सिग्मा बंध पाई बंध। आपको पता है पहले से, मैं यहाँ थ्योरी अभी अभी लिखा हूँ कि सिग्मा बंध कितने होते हैं, पाई बंध कितने होते हैं, उस हिसाब से बताया जाएगा। सिग्मा बंध कितने, पाई बंध कितने होते हैं, वो चीज़ बताए हैं कि अगर डबल बॉन्ड है तो एक सिग्मा एक पाई होगा, है ना। अगर ट्रिपल है तो दो पाई एक सिग्मा होगा, अगर सिंगल है तो पूरी तरह से क्या होगा, ये होगा, मतलब सिग्मा सिग्मा होगा, है ना। तो आइए देखते हैं ध्यान से, यहाँ क्या है, एक पाई है, यहाँ भी एक क्या है, पाई है, है ना। और बीच में क्या है भैया, एक सिग्मा है, अर्थात क्या है, एक सिग्मा यहाँ हो गया। ध्यान से देखिए, यहाँ भी क्या है, एक पाई, यहाँ भी क्या है, एक पाई, और बीच में क्या होगा, एक सिग्मा हो गया। यहाँ क्या है, एक पाई है और एक क्या है, सिग्मा है, है ना। और ये भी क्या है, एक सिग्मा सिंगल बंद है। देखिए पूरे अणु में बता रहा, पूछ रहा, पूरे यौगिक में, है ना, पूरे यौगिक में पूछा है तो हम पूरे यौगिक में देखेंगे कहाँ सिंगल है कहाँ डबल है, सबको काउंट करेंगे। ये भी सिंगल है तो एक सिग्मा हो गया, यहाँ भी सिंगल है तो एक सिग्मा, ये भी सिंगल है तो एक सिग्मा, यहाँ तीन है तो एक पाई हो गया, नीचे भी पाई हो गया, और बीच वाला क्या हो गया भैया, सिग्मा हो गया। यहाँ भी पाई ऊपर और नीचे पाई और बीच वाला क्या हो गया, सिग्मा। इस तरह से दिखा। अब हम सबको काउंट करेंगे एक साथ, सिग्मा को केवल एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी सिग्मा बंधों की संख्या कितनी होगी भैया, सिग्मा बंध है ना, बंधों की संख्या बराबर कितना है, नौ, है ना। ये चीज हो गया। अब अगला क्या आता है, एक पाई, दो पाई, तीन पाई, चार पाई, पाँच, है ना, छः सात आठ नौ, ये भी नौ आ गया। ध्यान से देखिए, पाई बंधों की संख्या भी क्या हो गई भैया, नौ हो गई। पाई बंधों की संख्या कितनी होगी, नौ हो गई, है ना। तो पाई बंधों की संख्या यहाँ भी कितनी आ गई, नौ आ गई, है ना। देखिए कितना आसान सवाल, मैं फिर से गिन के बताता हूँ आपको कि देखिए एक सिग्मा यहाँ बीच में बना था, एक सिग्मा यहाँ बना था, है ना, क्योंकि हम जानते हैं कि तीन बंध जब होगा जहां वहां दो पाई होगा, एक सिग्मा होगा। ये संरचना दिख रही है आपको, तो यहाँ एक सिग्मा, यहाँ एक सिग्मा, है ना। उसके बाद यहाँ एक पाई होगा, एक सिग्मा होगा, तो एक सिग्मा यहाँ हो गया, और बीच में सिंगल सिंगल दिख रहा है, एक सिग्मा ये, एक सिग्मा ये, तो एक दो तीन चार पाँच हो गया। इधर छः, यहाँ सात, और यहाँ एक सिग्मा आठ, और यहाँ एक सिग्मा नौ, टोटल सिग्मा बंधों की संख्या नौ और पाई बंध, यहाँ एक पाई, यहाँ एक पाई, दो, तीन, चार, और यहाँ तो है नहीं, यहाँ है पाँच, और यहाँ भी छः, यहाँ भी सात, यहाँ भी आठ, यहाँ भी नौ। अर्थात सिग्मा बंध और पाई बंधों की संख्या क्या है? नौ और नौ है। ध्यान से समझिए इस बात को, है ना? इस तरह से आपका क्वेश्चन पूछता है और कुछ नहीं करता है। ज़्यादातर इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके, है ना? आपके सिलेबस में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए और भी क्वेश्चन हम कराएं। चलिए ये ले लीजिए एक क्वेश्चन और यहाँ, यहाँ क्वेश्चन ले लीजिए भैया, है ना, कि अगर हम मान लें इसमें पूछ लें, है ना, वन थ्री डाई, है ना, वन थ्री ब्यूटा डाई इन अगर आपका आ गया एक, है ना, उसके बारे में अगर पूछा जाए तो क्या होगा? One three butadiene, one comma three, है ना, ब्यूटा डाई इन, है ना, ब्यूटाडाइन। ये अगर सूत्र दिया है में सिग्मा और पाई बंधों की संख्या में सिग्मा और पाई बंध की संख्या, साइन ऑफ क्वेश्चन मार्क दिख रहा है ना, सिग्मा बंध है ना और पाई बंधों की संख्या क्या होगी। तो आपको सबसे पहले सूत्र पता होना चाहिए। अच्छा, अब एक चीज़ और आप सोचेंगे कि सर आईपीएसी नहीं बताया गया तो दिक्कत हो जाएगा, लेकिन इतना तो आप पागल नहीं है, कक्षा दस में पढ़े होंगे, है ना, पढ़ाया गया होगा। अगर नहीं पढ़े हैं भाई तो उसमें क्या किया जाए, है ना, हम तो जानते नहीं यहाँ से, लेकिन बताएंगे हम एक दिन पूरी क्लास आईपीएससी के लेंगे अच्छे से आपके लोगों की, कोई दिक्कत नहीं करना, ना सोचना आपको, ना कुछ करना है। मैं यहाँ से बता रहा हूँ, आप ध्यान से सुनिए। कोई भी नाम दिया है, थोड़ा बहुत अगर आप पढ़े हैं तो थोड़ा बहुत से ही आप काम चला सकते हैं। क्या कहा है यहाँ देखिए, ब्यूट कहा है, और ब्यूट कितने कार्बन की संख्या को बोला जाता है, आप ये चीज़ तो पढ़े होंगे ना, मेथ एथ प्रो ब्यूट है ना, pent hex hept oct non dec है ना, undec dodec tridec bis dec big dec है ना, सब पढ़े होंगे। तो यानी कि आप उतना तो चीज़ जानते हैं, ब्यूट है तो आप संरचना देखिए कैसे बनाएंगे आराम से, संरचना बनाइए आराम से। चार कार्बन है तो चार कार्बन को पहले सिंगल बॉन्ड से जोड़ दीजिए, कुछ करना नहीं है आपको। सिंगल बॉन्ड से क्या किया भैया, हम चार लोगों को जोड़ दिए, एक दो तीन चार। यहाँ वन और थ्री का आ रहा है, यानी एक नंबर और तीन नंबर, तो नंबर आप कर दीजिए एक दो तीन चार, चार नंबर दे दिए। अब चार नंबर दे दिए तो यहाँ वन और टू डाई इन कहा है। डाई का मतलब आप जानते हैं दो होता है, इन का मतलब कब आता है, किसी के नाम के साथ इन कब लगाया जाता है, जब बीच में डबल बॉन्ड आ जाता है, है ना। तो इसका मतलब है कि दो बार डबल बॉन्ड आना चाहिए, दो बार। तो किस किस नंबर पे, वन नंबर यानी यहाँ एक आना चाहिए, हो गया दो, और तीन नंबर यानी यहाँ से तीन, एक यहाँ कर दो, दो हो गया, डाई इन हो गया। अब, अब क्या करना है, कुछ नहीं है तो हाइड्रोजन लगा के बैलेंस कर दो। तो हाइड्रोजन यहाँ कितना लगे, देखिए एक दो बैलेंस इसकी है। आप कैसे सोचेंगे, कार्बन की बैलेंस चार करनी हर हाल में आपको, है ना, चार करते चलिए और उसी हिसाब से क्या करिए, इसको जोड़िए। यहाँ एक है, देखिए एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, चार बैलेंस ही हो गया, क्योंकि दो बनाया था, दो इधर बाकी था। ये कार्बन एक बांड यहाँ बनाया, दो बांड यहाँ बनाया, तीन बना चुका है, एक बचा भैया तो एक बांड यहाँ दिखा दिया इसको। ये भी कार्बन दो इधर बनाया, एक इधर बनाया, तीन बना चुका है, एक बचा है तो इधर एक दिखा दिए। ये कार्बन हमारा क्या, दो बनाया है तो दो बांड बचे हैं तो दो बांड दिखा दिए। अब ये दिख रहा है आपको, तो इसी में आपको सिग्मा और पाई बंधों की संख्या काउंट करनी है भैया। तो आप जानते हैं कि जहाँ सिंगल होगा वो क्या होगा, पूरी तरह से सिग्मा होगा, और जहाँ डबल होगा वहाँ एक सिग्मा होगा, एक पाई होगा, है ना।
तो आइए जल्दी से, यहाँ क्या होगा भैया, एक पाई एक सिग्मा, यहाँ सिग्मा होगा, यहाँ सिग्मा होगा, यहाँ सिग्मा होगा, यहाँ सिग्मा, यहाँ सिग्मा, और यहाँ भी सिग्मा, यहाँ एक पाई हो गया, यहाँ एक सिग्मा हो गया, यहाँ एक सिग्मा हो गया। अब आइए जरा देखिए, ये सिंगल बॉन्ड था, यहाँ एक सिग्मा, यहाँ एक सिग्मा, दो हो गया। इस डबल बॉन्ड के बीच में एक सिग्मा आएगा तो एक सिग्मा यहाँ हो गया, तीन हो गया। यहाँ सिंगल बॉन्ड है तो एक सिग्मा, यहाँ ऊपर भी एक सिंगल बॉन्ड है तो एक सिग्मा, यानी तीन और एक चार एक पाँच हो गया। यहाँ भी डबल बॉन्ड है, एक सिग्मा होगा, एक क्या होगा, पाई होगा, एक सिग्मा ये है, एक सिग्मा ये हो गया, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात हो गया, है ना, एक ऊपर वाला मतलब सात हो गया मिला करके। और उसके बाद यहाँ सिंगल सिंगल है तो सात एक आठ एक नौ, अर्थात कितने आ गए, नौ आ गए यार। देखो फिर से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, अर्थात सिग्मा बंधों की संख्या कितनी होगी भैया, यहाँ से दिख रहा है ना नीचे, हाँ सिग्मा बंध है ना की संख्या बराबर नौ। और पाई बंध कितने हो गए, आप पाई काउंट कर लीजिए, एक पाई, उसके बाद कहाँ यहाँ एक पाई, दो पाई, केवल दो पाई दिख रहा है, बस दो ही बॉन्ड यानी डबल बॉन्ड केवल दो ही जगह है, तो पाई बंध की संख्या, पाई बंध की संख्या भैया क्या होगी, पाई बंध की संख्या क्या होगी भैया, दो हो गई, केवल और केवल दो। देखिए कितना आसान क्वेश्चन है, इस तरह से क्वेश्चन आपकी पूछता है, कंपटीशन में भी पूछे गए हैं, पॉलिटेक्निक का एग्जाम अगर जो दिया होगा उसको मिला होगा, है ना, अदरवाइज अगले कोई कंपटीशन में भी पूछे जाते हैं। और भी जो नॉर्मल साइंस की यानी कि जो सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन होते हैं वो उसमें ये सब क्वेश्चन आते हैं आपके, कितने आसान आसान क्वेश्चन आते हैं, केवल देख करके बताना। संरचना भी बनी रहती है कभी कभी कि संरचना भी बना, उसमें केवल काउंट करना रहता है, तभी बच्चे गलती कर देते हैं, है ना। तो गलतियां नहीं करना है आपको, क्या करना है आपको ध्यान में रखना भैया कि सिग्मा बंध क्या होता है, जब सिंगल बॉन्ड रहेगा अकेले तो एक सिग्मा ही रहेगा, जब दो बंध रहेगा तो एक सिग्मा एक पाई होगा, अगर तीन बंध होगा तो एक सिग्मा दो पाई होंगे, है ना। चार बंध बनने की संभावना होती ही नहीं है, क्या है स्ट्रेन आता है वो ऑटोमेटिक टूट जाता है यहाँ। तो इस तरह से क्या होता है वो नहीं था। हाँ कब पूछेगा, कोई और बझाना चाहता है तो आपसे बस इतना पूछेगा कि सिग्मा बंध कैसे बनता है, कब बनता है, है ना, पाई बंध कैसे बनता है, कब बनता है, तो वो भी हम बता चुके हैं आपको अच्छी तरह से कि सिग्मा बंध क्या होता है, हेड हेड ओवरलैपिंग होता है, यानी सिर सिर जब टकराते हैं, जुड़ते हैं, अतिव्यापन होते हैं तो सिग्मा बंध बनता है। साइड साइड यानी पार्श्वीय होता है, जैसे सिग्मा ये हमारा क्या है, तो यस यस जो होगा वो तो सिग्मा बनेगा ही। देखिए इस तरह से आपका इस तरह से अगर टकरा रहा है, इस तरह से जुड़ रहा है, है ना, या कह सकते हो ऐसे करके जुड़ रहा है, तब भी ये क्या है, सिर सिर है। लेकिन अगर ऐसे करके जुड़ा है, वो ऐसे करके, है ना, ऐसे करके जुड़ा है तो ये साइड साइड जुड़ा है ना, साइड साइड जुड़ा है कि नहीं जुड़ा है, तब इस केस में क्या होता है भैया, पाई बंध बनता है। क्या बनता है, पाई बंध। यहाँ सिग्मा बंध, यहाँ सिग्मा बंध, ये चीज़ हम बता चुके हैं आपको, अच्छी तरह से बताया गया है, कोई ऐसी बात नहीं कि नहीं बताया गया है। तो आपको ये जब कोई पूछेगा बारह में तो आपको बताना है, लेकिन पहले सवाल क्या आपका बहुत आसान सवाल आता है, सिग्मा बंध पाई बंधों की संख्या को काउंट करना।
संरचना बनाने की बात आती है तो आप बनाते जाएंगे, मतलब एक्सरसाइज करेंगे, जितने ज़्यादा कोशिश करेंगे, जितने ज़्यादा सवाल लगाएंगे, उतने ज़्यादा आपका क्या होगा, सवाल सॉल्व होता जाएगा, अपने अंदर कॉन्फिडेंस आता जाएगा। तो कब होगा, जब आप कॉन्सेप्ट पे चलेंगे तब होगा, ऐसी बात नहीं कि डायरेक्ट हो जाए। आप भयभीत मत होइए, कोई भी क्वेश्चन आपके सामने आए उस पर मत सोचिए। जैसे मान लेते हैं वन थ्री ब्यूटाडाइन आ गया तो आप कहोगे भैया पहले दिमाग में आ जाता है आईपीसी पढ़े ही नहीं है, अब पढ़े ही नहीं है तो कैसे बनाएंगे हम, है ना, ये सोच लेते हैं। लेकिन आप सोचिए उसमें कि उसमें मैं क्या क्या जानता हूँ, उस नाम में मैं क्या क्या जानता हूँ। आपको नंबर तो पता है कि वन लिखा है, ये थ्री लिखा है, आपको पता है कि एक लिखा है, तीन लिखा है, है ना। आगे पढ़िए, ब्यूट लिखा है, अब समझ जाइए ब्यूट का मतलब क्या होता है, किसके नाम के साथ आता है, कार्बनिक यौगिक है, तो आपको पता है, थोड़ा बहुत तो कक्षा नाइन्थ में ही पढ़े होंगे, संख्या तो यादें होगी, है ना। नहीं याद है भैया तो क्या करें हम, उसके लिए जा करके आप याद करिए, है ना। तो क्या होता है कि चार है, ब्यूट है तो इसका मतलब चार कार्बन होगा, है ना। अब दिमाग में मत सोचना कि तीन एक चार सर जी जोड़ के बता रहे हैं, नहीं, आपको इसको भूल जाना है, यहाँ इसके नाम के साथ देखना है। तो ब्यूट का मतलब होता है चार कार्बन जब आता है तो उसको ब्यूट बोला जाता है, है ना। पाँच आता है तो पेंट बोला जाता है, ये चीज़ पढ़े होंगे आप। तो ब्यूट का मतलब चार कार्बन, चार कार्बन की श्रृंखला दे दो, खटखट जोड़ दो, है ना। उसके बाद क्या है, यहाँ डाई आया, डाई माने दो होता है, ईन आया है, कौन लोग आए। अब ईन का मतलब कब होगा, अब ऐसे सोचिए, आप वो भी पढ़े होंगे, हम पढ़ाएंगे फिर आपको सामान्य श्रेणी पढ़ाएंगे, है ना, एल्कीन श्रेणी पढ़ाएंगे, एल्काइन श्रेणी पढ़ाएंगे, तो उसमें सब आएगा। लेकिन आप पढ़े होंगे, वो चीज़ याद आती होगी उतनी कि इन कब बोला जाता है, जब कार्बन कार्बन के बीच में द्विबंध आ जाता है। क्या आता है भैया, द्विबंध आ जाता है, तो क्या बोला जाता है, इन बोला जाता है। अगर कार्बन कार्बन के बीच में त्रिबंध आ जाते हैं तो क्या बोला जाता है, आइन बोला जाता है। यहाँ इन आया है तो दो बार इन है, डाई, इसका मतलब ये जो नंबर दिखा रहा है ये नंबर ही आपका क्या है, वो दिखा रहा है कि इन का पोजीशन जो होगा तीन और एक पर होगा, है ना। आईपीएससी में ये बताया जाता है, बताया गया होगा कि जो संकेत दिया जाता है उसमें जो शाखाएं होती है, जो भी फंक्शनल ग्रुप आते हैं, है ना, उसी का नंबरिंग शो कराता है कि वो इस पोजीशन पे लगा है। वो ये बताता है कि संख्या पे लगा है, इस जगह पे ये जुड़ा हुआ है। तो वन और थ्री पे क्या होगा, डबल वन, वन और थ्री हो गया। इस तरह से जैसे बाकी जो बचता है कार्बन की बैलेंसिंग करने के लिए क्या करना है, हमें हाइड्रोजन जोड़ना है, क्योंकि हाइड्रोजन सबसे पहले क्रिया करता है एक एक इलेक्ट्रॉन का, है ना। इस तरह से क्या होता है, जुड़ करके एक पूरी तरह से संरचना बन जाएगी। और जब संरचना आपकी बन गई तो आप काउंट करना शुरू करिए। क्या करेंगे भैया, अगर डबल बॉन्ड है तो एक सिग्मा एक पाई होगा, अगर ट्रिपल है तो दो सिग्मा, दो पाई एक सिग्मा होगा, है ना। और अगर अकेले अकेले है तो क्या होगा, एक एक सिग्मा होगा, बस इतनी तो बात है और कुछ है नहीं, है ना। एकदम आसान तरीका है और कुछ नहीं करना है। तो इसको नोट करिए फटाक से और उसके बाद आप क्वेश्चन सॉल्व करिए। अगला टॉपिक जो होगा इसके आगे डिस्कस किया जाएगा। I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा, है ना। तो इसको नोट कर लीजिए फटाफट और क्वेश्चन करते रहिए और उसके बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि सर हाँ आया है, और भी क्वेश्चन हमसे लग जा रहे हैं, है ना, और भी क्वेश्चन कराइए आप, जैसा कहेंगे वैसा किया जाएगा, लेकिन अच्छे से समझेंगे, कंसंट्रेट होकर के तब होगा, और कुछ नहीं करने वाले हैं, है ना। बाकी तो कुछ नहीं, बाकी चीज़ें जो भी है जितने विस्तार से बतानी उतने हम पूरी कोशिश करेंगे आपके सब बताने के लिए कि आपको एकदम आसान से आसान तरीके बताएं, लेकिन आप अपने दिमाग में पहले आसान बनाइए, ये कहना है कि जब तक आपके दिमाग में आसान नहीं बनेगा तब तक कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि ये कहा जाता है कि सबसे पहले सफलता की छाप या कोई भी छाप आपके दिमाग में बनती है, है ना? और जब दिमाग में बन जाती है तो वो बाद में हकीकत बन के सामने आती है, हकीकत बन के सामने आती है। लेकिन आप कब आएगी? जब आप उसके प्रति मेहनत करेंगे तब आएगी, है ना? ऐसे डायरेक्ट कोई भी चीज़ हासिल नहीं हो जाती है बाबू, मेहनत करने से होती है। आप गलत काम करने जाते हैं तो वो कितनी बार कहते हैं, सोचते हैं, रात भर प्लान बनाते हैं, ये करना है वो करना है, है ना, दोस्तों के साथ ऐसा करना है वैसा करना है, ये सोचते हैं, है ना। तो आप वो गलत करने के लिए सोच रहे हैं तो सही करने के लिए सोचो ना एक बार। ये सारी चीज़ें आपको पढ़ा जा चुकी हैं, अगर ना पढ़ाया जाए तब भी आप समझ सकते हैं, जान सकते हैं। लेकिन नहीं, क्या होता है कि भैया हम पढ़े नहीं हैं, इसको चैप्टर का नाम सुनेंगे पहले कह दोगे हम पढ़े ही नहीं हैं। अरे ये नहीं देखोगे कि उसके अंदर हम क्या है, सीखने की कोशिश करो, है ना। वो कहावत का है, थ्री इडियट मूवी बहुत देखते होंगे आप लोग, है ना। काबिल बनने की कोशिश करो, काबिलियत अपने आप झक मार के पीछे आएगी। काबिल बनने की जब तक कोशिश नहीं करेंगे तब तक आपका कुछ नहीं होने वाला है। आप अगर केवल परीक्षा पास होने के लिए पढ़ रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन परीक्षा केवल पास होना नहीं है, आपको एक काबिल व्यक्ति बनना है। आप पढ़ रहे हैं हाई स्कूल में, इंटर में है, तो उस लेवल की पहचान होनी चाहिए आपके अंदर कि हाँ अगर ये आ जाएगा तो मैं बता दूंगा, ये टॉपिक अगर कहीं और आया तो मैं पढ़ा हूँ तो इसको बताऊंगा, मैं अच्छे से बताऊंगा। तो कब बताएंगे? जब आप अच्छे से पढ़ेंगे तब, ईमानदारी पूर्वक पढ़ेंगे तब, है ना। चलिए इतनी बातें नोट कर लीजिए भैया, बाकी धीरे धीरे हम बताते रहेंगे आप लोगों को और भी सारी चीज़ें, नई नई बातें बताते रहेंगे। तो चलिए I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। Okay, bye bye, take care.